हेलो फ्रेंड वेलकम टो माई यूटूब चैनल फ्रेंड से एक लैप्टॉप है इसमें थिंबल टूटे हुए हैं यह देखिए यह मैंने एक सही भी कर दिया है और अभी मैं आपको बताऊंगा कि इसको सही तरीके से बनाएंगे कैसे नहीं तो अगर आप इसको नहीं ठीक क करना पड़ेगा पुरा एक समस्मारा पड़ाएंगे करने पड़े तो यह आपका काफी Studien काम हो जाता है और अगर टूड़ जाता है तो पूरा बेस से अलग अलग हो जाता है और जब आप ओपन करते हैं तो फोल जाता है तो इस वीडियो में मैं इसको बताऊंगब आपको इसी को हम दुबारा फिक्स कर लेंगे फिर हमें चेंज करने की जरूद नहीं और सलूशन भी प्रोपर है ऐसा नहीं है कि थोड़े दिन में फिर टूड़ जाएगा एक बार अगर आप फिक्स कर लेंगे जैसे नयका चलेगा वैसे ही चलेगा तो पूरा वीडियो भीने स्कि मैं आपको बताता हूं कि इसको विक्स कैसे करेंगे के लिए यह काथ करते हैं कि छोक सब्सक्राइब यह कारने के लिए क़ आपको क तो कुरा पलास्टिक की तरह इदम मजबूत हो जाता है पत्र की तरह तो और दूसरा एक तरीका है कोई भी लग चाहिन पर में नहीं करते तो कощpants से करना चाहिना तो लstormal दोसफेजन सबस्ट एलफि लगाके उस सैडमें शिपका देंगे फिर बाद में उसको किसी कटर से फिनिस कर देंगे तो बन जाता है और तीसरा जो है मैं जो करता हूँ देखिए आपको दिख रहा होगा यह है सर्फ है जिससे कपड़े धुलते हैं तो इसमें बहुत दानेदार नहीं होना चाहिए बिल्कुल बारीक वाला होना चाहिए और इससे भी बहुत अच्छा बन जाता है आपका थिंबल जिसमें कि एकदम परफेक्टे देखिए लगाया हुए मैंने निकलेगा नहीं तो मैं इसी से बनाता हूँ अभी इसी से बना कि मैं दिखाओंगा कि कैसे बनाते हैं इजली सबके घर में मिल जाता है तो आपको कहीं जाने के रूदनी आप एक इससे आप बना लेंगे आपको कुछ बाते ध्यान रखनी होंगी बस ओ ध्यान से देखिए वीडियो में और मैं बता भी देता हूँ कि आपको यह देखना होगा कि इसके अंदर ना जाने पाए इसके अंदर अगर चला गया तो आपका इस्कुरू फिर टाइट नहीं हो पाएगा फिर आपको इसको उखाड़ना पड़ेगा तो यही ध्यान देना है और ऐसा नहीं कि इसमें आप कुछ डाल दें और फिर उसके बाद इसको डालें सर्फ को क्योंकि अगर डालेंगे डि हम होल को बंद कर दें फिर उपर से डालें अगर ऐसा भी करेंगे तो आपको इस्योर होना पड़ेगा कि इसके अंदर हमारा कहीं वो लिक्विड ना जाए नहीं तो उसी के साथ जाम हो जाएगा तो चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि इसको बनाएंगे कैसे तो यह देखिए यह मैंने बनाया हुआ है और यह बनाना है हमें अब देखिए सबसे पहले थोड़ा सा यहां पर लिक्विड लगा लें जिससे के वह थिंबल चिपक जाए हमारा प्रोपर बहुत ज्यादा नहीं जो तूटा है वहीं पर थोड़ा थोड़ा सा इसको रोकन के लिए बस लगाना है अब इसमें हमें उल्टा सीधा देखना होता है कि नीचे कौन जाएगा उपर कौन सा इधर पतला रहेगा वह अंदर की तरफ रहेगा और इधर उपर की तरफ थोड़ा सा चौड़ा रहेगा तो इसको इस तरह से इसके बराबर आपको फिक्स करना ह अगर पूरा तूट गया है नहीं पता चल रहा है दूसरे साइड का आप देखके उसकी उचाई कितने उचाई पर लगेगा उसको मेजर कर सकते हैं आडिया लगा सकते हैं तो इस तरह से थोड़ा सा चिपका लेंगे फिर उसके बाद आगे का प्रोसेस करेंगे तो यह थो कि इसके अंदर ना जाने पाए तो इस तरह से थोड़ा सा गिरा लेंगे और उसके बाद फिर हम वादर को डालेंगे थोड़ा थोड़ा। इस तरह से, यह देखिए, बस डाल के आपको उसको दवाना नहीं है, नहीं तो यह फिर उसी के साथ वापस आ जाएगा, जिससे आप डाल रहे होंगे उसमें चिपक जाएगा, तो बस उसी पर गिरा देना है, उसी को पर, वो अपने आप चिपक जाएगा, और बाद में इसक जो इक्ष्टा रहेगा, उसको गिरा लेना है, या तो अभी मैं बताऊंगा, उसको भी कटर से निकाल सकते हैं, इस तरह से, अगर आप इसको ऐसे दबाएगे, तो इसी में लगके, वापस निकल जाएगा, तो अब जिससे चिपक गया, जो इक्ष्टा होगा, इस तरह से गिरा ले, यह देखिए, इस साइड में लग गया, अभी इसको फिनिश भी कर लेंगे, किसी कटर से, और दूसरे साइड में इसी तरह, चारो साइड से जहां-जहां से तूटा है, उधर से लगा लेंगे, इस तरह से देखिए, फिर लगा लेंगे, क्योंकि थोड़ी दो देर में सूख जाता है, यह देखिए, और जो साइड में हम हटा लेंगे, तो कोई दिक्कत नहीं आएगे, उससे जो इधर गिरा है, यह देखिए, तुटन्थी चिपक जाता है, इसमें आपको बेट करने की ज़रूत नहीं है, पांच मट में आप इसको ठीक कर सकते हैं, यह देखिए, यह देखिए, इस तरह से चारो तरफ लगा लिया है, और लगाने के बाद जब आपको लगे हाँ, चारो तरफ से थोड़ा सा चिपक गया है, तो इसके उपर भी थोड़ा सा हम डाल देंगे, तो एकदम प्रोपर फिक्स हो जाएगा, ऐसे इस तरह से कर लेंगे, निकाल देंगे, नहीं तो फिर जब हम बैक कवर लगाएगे, तो प्रोपर फिक्स नहीं होगा, इस तरह से देखिए, यह निकल जाएगा, आप इस तरीके को आजमा के देखिए, जरूर आपका बढ़िया लगेगा, और आपका काम पुरा प्रोपर होगा, तो भी इस तरह से काट सकते हैं, ऐसे, नहीं तो फिर स्क्रू एकदम प्रोपर फिट नहीं होगा, और गैप रह जाएगा, आपके पैनल टच में और बोटम बेस में, देखिए, दोनों बन गया है, तो अब हम इसको कस देंगे, और कस के आपको कस के पूरा दिखाओंगा आप कि ये, देखिए अप कैसा इदम प्रोपर फिक्स हो रहा है या नहीं हो रहा है, तो आपको थोड़ा सा समझाएगा, कि ये काम्याब है कि नहीं ये जो तरीका में अपना रहा हूं, और आपको बता रहा हूं, तो ये काम्याब भी होना चीए, और प्रोपर इसके प्रोपर आए, जो हमने बनाया है, ये देखिये, ये प्रोपर फिक्स हो रहा है, ऐसके आपको बनाया है, और आपको काफी दिनों तक चल जाएगा, तो देखिए यह देखिए लगा दिया हमने दूसरी तरफ भी लगा दे रहे हैं से यहां देखिए आस बैटरी को रिमूब करा हुआ है ।ब जब भी इस प्रया है और बैटरी को काम करें तो बैटरी सबसे पहले कर ले नहीं तो कई – सबसे में दौत कर हो सकता जब भी कुछ ऐसा काम करें तो बैटरी सबसे पहले रिमूब कर लें तो यह बैटरी हमने लगा लिया है अब सबसे लाज में फिर वैक कबर लगा के देखेंगे अब यही देखना होता है अगर वहाँ प्रोपर फिटिंग नहीं रहेगी अब जो थिंबल आपने लगाया है तो यहां पर बैक कबर अपका गैप जादा दिखाएगा और अगर फिटिंग प्रोपर रहेगी तो बैक कबर एकदम बिल्कुल प्रोपर आपका लग जाएगा तो चार तरफ लगा के फिर स्कुरू लगा के फिर चैक करेंगे तो यह देखिए इधर टूटा हुआ था जो यह साइड से फुल जाता था यह देखिए एक दम प्रोपर फिक्स हो गया है यह देखिए इस साइड में तो आप इस तरह से इसको लगा सकते हैं और फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही अगर यह वीडियो पसंद आया तो लाइक एंड से जरूर करें आप मिलते हैं फिर इसी टाप भी कुछ वीडियो लेकर नेक्ट वीडियो में